आपको क्या लगता है सामदाम गंदोगे वो सारे इस सत्ता के लिए अपनाई जा रहे हैं वाजनीती में तो सभी पार्टी करते हैं कोई मोदी जी एकेले नहीं करते हैं हम लोग सब करते हैं अभी जो माहौल क्रियेट किया गया ममता भी नजी जी की जो उसको लेके जो सोशल मीडिया जो वहियात पाना चला बरेंका वाटराजी को लेके भी काफी बैयान बाजिया एक जो आईटी सेल कर रही है कि उसके बारे में चर्चा करना भी मैं तो उसको उचित नहीं मानता है यहां तक ममता बेना जी का प्रशन है उनकी उपर सी बी आई की इंकौरी काफी दिनों चल रही है उनके जो खास मुकल रॉय थे जो कि इस पूरेज चिट फंड में में व्यक्ति थे प्रमुक व्यक्ति थे वो यह भारती जनता पार्टी में जा चुके हैं तो यह केवल प्रतिशोत की भावना से भारती जनता पार्टी के सरकार काम कर रही है और उन्हें केवल भ्रष्टाचार नजर आता है दूसरी पार्टियों में राफेल का इतना बड़ा भ्रष्टाचार उसके उपर चर्चा करने भी तयार नहीं है तो भारती जन्ता पार्टी और मोदी जी और अमिर्शार की जोड़ी इनके लिए नियम है ना कानून है ना कोई एक इस पकार का एक देकरम होता है पॉलिटिक्स में वो नहीं है सर सी बी आई को बी जे पी एज़ टूल यूस कर रही है आप क्या कहें इसा है कि ना केबल सी बी आई इन्फोर्स्मेंट डारिक्टरेट है इनकम टैस्ट डिपार्टमेंट है हर तरह से ये लोग उसका राजयतिक दुरूप्यों कर रहे है सर जावरा सिल्टर हुप पे जो कुछ हुआ है मुझे जानकारी मिली है इसकी जाच होना चाहिए तो बीजेबी के लिए टारेट किया जाच हुआ है तो आपके मनसौर के नगरपा लिखाजा की हत्या जो हुई है उसी में मैं एक बहुती रहस देखता हूँ क्योंकि इसमें कोई भी व्यक्ती 25,000 रुपे के लिए हत्या नहीं करें और उसमें कोई ना कोई गहरा रहस है और गहरा रहस में इसकी जानबीन पुलिस को करना चाहिए तेखे यह सब लोग ऐसे लोग है इनकी चर्चा भी करना नहीं चाहिए आपको भी नहीं करना चाहिए सर एक लास्ट सवाल आप से चाहूँगा मैं कि अभी जो समर्ण है करनी से ना ने करली प्रोटेस किया था जानकरी भी आई थी मीडिया में तो आने वाले जो आगामी लोग सभा चुना उसमें करनी से ना या जो समर्ण वार जो इस जो जो डिमांड है उनको लेकर वाट विल बी दे नेक्स ने अब नया कानून बना है उसमें सभी ने सपोर्ट किया है कोई दिनी बात में यह जो रिजुशन की लागु प्रच्छान को लागु अपने आप होगा झाल